लड़कियां लड़कों के कौन से अंगों पर सबसे ज़्यादा ध्यान देती हैं? यार मैं कैसा दिख रहा हूँ? मेरा लुप कैसा है? मैं जिस लड़की को पसंद कटा हूँ, मुझसे पटतो जाएगी न? दोस्तो अगर आप सच में किसी से प्यार करते हैं, कोई लड़की आपको सचमुच अच्छी लगने लगी हैं, तो ऐसे सवाल अकसर आपके मन में घूमते रहते हैं। लेकिन कई बार आपको ये पता नहीं होता कि लड़कीया किन चीजों से अट्रेक्ट होती हैं, लड़कों के कौन से अंगों पर उनका सबसे ज़्यादा ध्यान जाता है। दोस्तो इस बात में सच्चाई है कि लड़कियां आम तौरपर लड़कों के कुछ अंगों से अट्रेक्ट होती है। होगा तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो नमबर एक चेस्ट जब लड़कियां लड़कों से मिलती है तो वो उसके बॉड़ी पर ध्यान देती है जिसमें चेस्ट एक एहम इस्सा है लड़कियां आम तोर पर लड़कों की उभरी हुई चेस्ट पर मरती है चोड़े को प्रोटेक्ट भी करेगा चोड़े और उभरे हुए चेस्ट वाले लड़कों के साथ लड़कियां अपने आपको सेथ फील करती है नमबर दो आखें दोस्तों लड़कियों के गहरे और खूपसूरत आखों को देखकर सिर्फ लड़के ही उन पर नहीं फिसलते बलकि लड़कियां भी लड़कों की आखों पर अपनी सूजबूच खो बैठती है लड़कियां लड़कों के आखों को देखते ही ये पहचान लेती है कि ये लड़का कैसा है इसकी नजरे कैसी है लड़की की गलत और सही नजर को लड़कियां तुरंत पहचान लेती है लड़क लड़कों को जिस तरह slim figure वाली hot लड़किया पसंद आती है, वैसे ही लड़किया भी apps वाले लड़कों को पसंद करती है हाला कि सारी लड़किया लड़कों के apps नहीं देखती, लेकिन कुछ लड़किया उनके apps पर पिदा रहती है वो नहीं चाहती कि उसका पार्टनर निकले पेट वाला हूँ लड़कों के एप्स में बनने वाले छोटे छोटे बिस्किट जैसे शेप लड़कियों को बहुत जादा अट्रेक्ट करते हैं अगर आपके पास एप्स हैं तो आपके बिना कुछ किये लड़की खुद बखुद आपकी और अट्रेक्ट होने लगेगी नमबर चार लिप्स जब आप लड़कियों से लड़कों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे तो आपको यही पता चलेगा कि लड़कियां लड़कों के लिप्स पर भी काफी ध्यान देती हैं मतलब जब लड़की किसी लड़के से बात करती है तो वो उसके lips पर ही ध्यान देगी। लड़कों के गुलाबी होट लड़कियों को ज़ाधा attract करते हैं। लड़की जब किसी लड़के से बात करती है तो भले ही वो उस लड़की से बात करी हो पर उसका पूरा फोकस लड़के के लिप्स पर होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लड़कियां लड़के के lips को देखकर उसे imagine करने लगती है कि यदि future में उस लड़के के साथ उसका कोई relationship हो तो वो जब किस करे तो softness वाली एहसास महसूस हो लड़कियां लड़कों के बाल और दाड़ी पर ध्यान दे दी है क्योंकि ये दोनों चीजें लड़कों को attractive बना दी है अगर कोई लड़का अपने बालों को अच्छे ढंग से रखे तो वो बहुत ही जादा attractive दिख सकता है लेकिन अगर कोई लड़का अपने बाल और दाड़ी पर ध्यान ना दे तो वो सुन्दर होने के बावजूद और भी attractive नहीं दिख पाता कई लड़के अपने बालों को लाल हरे जैसे अजीब और गरीव रंगों से कलर करवा लेते हैं जो लड़कियों को बिलकुल पसंद नहीं आते लड़कियां लड़कों के बालों में natural और black shiny hair ढूंती है आम तोर पर लड़कियों को लंबे लड़के पसंद आते जिसे देखने के लिए उसे अपने सर को उठाना पड़े कई बार देखा जाता है कि लंबे लड़के ज़ादा attractive होते हैं लंबे लड़कों के साथ वॉक करना, उनके साथ बातें करना, भूमने जाना, ये सब लड़कियों को पसंद होता है। लंबे लड़कों को पसंद करने का एक और कारण ये भी होता है कि लड़किया उनके सामने अपने आपको चायल्ड की तरह फील करती हैं और उनके सामने नाधानिया करने से जरा भी स्टर्माती नहीं है लड़किया लड़कों की कलाई और हाथ पर ध्यान देती हैं लड़कियों को चोड़े कलाईवाले लड़के पसंद आते हैं, क्योंकि ऐसे लड़कों से जब वो हाथ मिलाती हैं, या फिर उनके साथ हाथ पकड़ कर चलती हैं, तो ऐसे हाथ उन्हें strong लगते हैं, वही पतली कलाईवाले लड़के लड़कियों को ज़्यादा आटरक्ट नहीं कर पाते लड़के अपने हाथों में क्या पहनते हैं इस बात पर भी लड़किया ध्यान देती हैं लड़के अपने हाथ में ब्रसलेट पहनते हैं या घड़ी पहनते हैं या फिर अपने फिंगर्स में रिंग पहनना पसंद करते हैं इन चीजों पर लड़किया कई बार ध्यान देती है। लड़के अगर watch पहनते हैं तो लड़किया उन्हें time punctual मानती है। लड़कों के हाथों में watch और rings लड़कों के हाथों को attractive बनाता है। दोस्तो लड़कियों की इन आदतों के बारे में काफी कम लोग जानते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप इस बात से अच्छी तरह से परिचित हो गए होंगे कि जब लड़कियां आपसे बात करती हैं या आपको देखती हैं तो वो आप में क्या notice करती हैं। अब आ आपको वीडियो पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करें। ताकि उन्हें भी इस वीडियो से मदद मिल सके। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो स सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको समय पर नॉटिफिकेशन और अपडेट मिलते रहें। हम खिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद।